हेलो व्यूअर्स, आज हम जानेंगे श्वेत क्रांति के बारे में। आपने अटरली बटरली डिलीशियस ये वाला जुमला तो सुना ही होगा, और वो वाइट और ब्लैक कलर के धब्बों वाली गायें भी देखी होगी, जिसे बच्चे भी चिल्ला चिल्ला के कहते हैं देखो अमूल की गायें। अमूल की आ, हम बात कर रहे हैं अमूल की। अमूल की शुरुआत कैसे हुई, इसे ही कहते हैं श्वेत क्रांति। तो चलिए शुरू से शुरू करते हैं। गुजरात का एक शहर है और शहर का नाम है आणंद। आनंद नहीं, आणंद। यहीं से आंदोलन की शुरुआत हुई थी और अभी भी गुजरात के 25 लाख दूध उत्पादक इससे जुड़े हुए हैं। ये आंदोलन गांव-गांव चला, जिसमें पहला मकसद ये था, मतलब पहला लक्ष्य ये था सरकार का कि पहला तो रोज़गार लोगों को दिलवाना और दूसरा मकसद था भारत के कोने-कोने तक दूध पहुंचाना। क्योंकि गांव के लोगों के पास गाय भैंस वगैरह ज़्यादा होती हैं तो दूध का उत्पादन ज़्यादा होता है, लेकिन ख़रीदार कम होते हैं। और शहर में दूध लेने वाले तो ज़्यादा होते हैं, लेकिन वहाँ पर दूध बिकता बहुत कम है। तो इसके लिए सरकार ने ये आंदोलन निकाला था। ये था 1970 का। 1970 में शुरू हुआ और इसका नाम था ऑपरेशन फ्लड। फिर ये बाद में मतलब आम भाषा में श्वेत क्रांति के नाम से जाना जाने लगा। इसमें जो सबसे अहम रोल रहा है उनका है वर्गीस कुरियन का। उनका नाम है वर्गीस कुरियन। उन्हें मिल्क मैन ऑफ इंडिया भी कहा जाता है। वैसे तो इसमें बहुत सारे लोगों का हाथ है, लेकिन मेन यही है वर्गीस कुरियन। ये क्रांति दूध उत्पादन से जुड़ी हुई थी और दूध वाइट कलर का होता है, इसलिए इसका नाम श्वेत क्रांति था। इसका मकसद सिर्फ इतना सा नहीं था कि डेयरी फार्म खोले जाएं और लोगों को एक छोटा सा रोज़गार दिया जाए, नहीं। इसका मकसद काफ़ी बड़ा था कि पूरे इंडिया में दूध पहुंच पहुंच जाए, ठीक है, और दूध उत्पादन को बढ़ावा मिलना चाहिए। मतलब विकास इस तरीके से हो कि गांव के लोगों को रोज़गार मिले और गरीबी पूरे तरीके से काफ़ी हद तक दूर हो और शहर के लोगों को दूध, बटर ये सब मिल जाए। इसमें दूध उत्पादकों की सदस्यता अभी भी लगातार बढ़ रही है और महिलाएं भी शामिल हैं इसमें, और महिलाओं की संख्या भी लगातार बढ़ रही है। और ये इंडिया में बहुत बड़ी कंपनी है अमूल, जिसमें लाखों लोग काम करते हैं, लाखों लोग इससे जुड़े हुए हैं। I hope आपको समझ में आ गया होगा श्वेत क्रांति। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye guys.